चाद नगर जाने वाले रास्ते से जा रहा था और यसी रास्ते पर दो लोग बैठ कर नशा कर रहे थे इसी दोरार इन दोनों ने बिलाल शेक को अपने पास बुलाया और कहने लगे कि तूने मेरे तरफ क्यों देखा तू हम लोग को घूर कर देख रहा था ये कहते हुए इन लोगों ने दोनों लोगों ने बिलाल शेक पर हमला कर दिया पत्थर और बामू से इसकी जम कर पिटाई करने लगें आपको बताजे कि बिलाल शेक की पिटाई करने वाले ये दोनों वाच्मेन का काम करते हैं और ये दोनों फुल नशे की खालात में इन दोनों का नाम विश्नु थापा और रामू हैं ये मूल रूप से नेपाल के रहने वाले बताये जा रहे हैं और बिलाल शेक की बिरहमी से ये दोनों पिटाई कर रहे थे तभी उसी राष्टे से टेम्पू लेकर शहवास शेक नाम का एक शक्स गुजर रहा था और बिलाल की पिटाई होते हुए जब इसने देखा तो ये टेम्पू रोकर बीच बचाव करके दोनों के चंगुल से किसी तरह से बिलाल को बचा लिय आपको बता दे कि ये दोनों विश्णू थापा और रामू एमेम वली रोट पर घंटो हंगामा किये मार पीट एक दूसरे से करते रहे इन दोनों को भी काफी चोट लगी है कोई भी राहगीर यहां से गुजर रहा था तो उसके साथ ये दोनों उलज रहे थे मार पीट कर रहे थे इस दोरान इन दोनों को भी लोगों ने जम कर पिटाई की है हलाकि जो वहाँ पर लोग मौजूद थे लोगों ने बताया कि पुलिस को इसकी जानकारी दी गई थी और काफी देर तक इन दोनों को वहाँ पर पकड़ कर बिठा कर रखे थे लोग लेकिन काफी देर तक इंतिजार करने के बाद भी जब पुलिस वहां नहीं पहुंची तो इन दोनों युवकों को लोगों ने छोड़ दिया और यो दोनों वहां से चले गए हला कि ये दोनों भी घायल अवस्था में थे और चार नगर का रहने वाला जो विलाल शेक है उसके उपर भी पत्थ आपको सुनाते हैं कि या नाम भाई आपका मेरा नाम इलाल शेक है कहां रहते हैं कैसे एक मार कैसे लगा कुछ तो मुझे ना यहां गल जाने लगा तो मुझे ना ऐसा कॉलर पकड़के अब मेरे सब ना डाल यह पट्था डाल दिया बाई यह तो पत्थर मां रह जा Ant ड़ेखिया और उलो मेरे को मानने लगे दो जन घ contradट तो आरेके घाड़ी रोके यह भाई आ रहते तोमारे तो मैं बोला भाई मुझे मार रहे फचाणे हरे तो वह दो City अलने युद्ध सधाने रहे तो पत्थर ढाल भी और मेरे सर पे लोग दो जन लपट के यहां तक मुझे मारे वा जब लोग जो इन पर मार रहे थे जब लोग मारे तो फिर इसको बचा एक इन लोग मार रहे थे दो लोग झाल झाल